नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, गरुड़ पुराण में भगवान श्री कृष्ण ने मनुष्य और अन्य प्राणियों के भोजन संबंधी गरुड़ जी को बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान दिया है। शेर आदि जानवर मांस क्यों खाते हैं और मनुष्य, गाय आदि जानवर वनस्पति का सेवन क्यों करते हैं? क्या वृक्षों में भी प्राण होते हैं? अगर वृक्षों में प्राण है तो फिर उन्हें खाना सही क्यों होता है और अन्य पशुओं का मांस खाना गलत क्यों होता है? श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य के लिए शाकाहारी भोजन ही उचित होता है। संसार का प्रत्येक जीव अन्न की गंध से ही भोजन की तलाश करता है। जिसे जैसी गंध प्रिय होती है, वह उसी प्रकार का भोजन करता है। सात्विक भोजन की गंध मनुष्य को प्रिय होती है और हिंस्र पशुओं को मांस की गंध प्रिय होती है। गंध की सहायता से ही प्राणी अपना अपना भोजन चुनते हैं। वृक्ष मनुष्य आदि प्राणियों को भोजन के लिए आमंत्रित करते हैं। वृक्ष अपनी गंध तथा सुंदर फलों से मनुष्य के मन को मोहित करते हैं, ताकि मनुष्य उनका स्वाद ले सके। इसी से वृक्षों का विकास होता है। जब मनुष्य वृक्ष के फल तोड़कर अन्य स्थानों पर जाता है और उन्हें खाने लगता है, तब वह फलों के बीजों को वहीं पर डाल देता है। इससे अनेक वृक्ष उत्पन्न होते हैं। वृक्ष अपनी जाति का विस्तार करने के लिए अन्य प्राणियों को उनके फल खाने के लिए आकर्षित करते हैं, किंतु मांसाहारी प्राणियों को फल की गंध अच्छी नहीं लगती है, उन्हें उनके शिकार की गंध ही प्रिय होती है। इसी कारण से मांसाहारी प्राणी केवल मांस का सेवन करते हैं। मनुष्य को प्राणियों की गंध प्रिय नहीं होती है और कोई प्राणी मनुष्य को उसे भोजन बनाने के लिए आकर्षित नहीं करता है। क्या किसी मृत प्राणी को देखकर मनुष्य को उसे खाने का मन करता है? किंतु पेड़ से गिरे हुए फल मनुष्य स्वाद से खाता है, क्योंकि यही उसका गुणधर्म है। इसीलिए प्राणियों का मांस मनुष्य का भोजन नहीं है। भोजन वही है जो सृष्टि द्वारा मनुष्य को प्रेम से प्राप्त होता हो, और वृक्ष मनुष्य को अपने फल खाने के लिए स्वयं आमंत्रित करते हैं। वृक्ष अपने फूलों की गंध से, फलों के रस की गंध से मनुष्य आदि प्राणियों के मन में भोजन करने की चेतना जागृत करते हैं। इसीलिए मनुष्य को वही भोजन करना चाहिए जो सृष्टि उन्हें स्वयं प्रदान करती हो। अन्य प्राणियों को मारकर उनका मांस खाना मनुष्य के लिए पाप माना गया है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण लिखना न भूले। आप सभी का धन्यवाद।